राधा एक प्यारी सी लड़की थी जो गांव के सरकारी स्कूल में पढ़ती थी। उसकी आँखों में चमक और चेहरे पर हमेशा मुस्कान रहती थी। राधा का सपना था कि वह एक दिन डॉक्टर बने। वह अपनी पढ़ाई को लेकर बहुत ही मेहनती और उत्साही थी। हर सुबह राधा अपनी किताबें लेकर स्कूल के लिए निकल जाती। रास्ते में वह अपने दोस्तों के साथ बातें करती और खेलती भी। स्कूल पहुँचते ही वह अपने सहपाठियों के साथ मिलकर पढ़ाई करती और शिक्षकों की बातों को ध्यान से सुनती। उसकी शिक्षिका मिस्टर सुमिता हमेशा उसकी तारीफ करती और उसकी मेहनत की सराहना करती। राधा के पास पढ़ाई के साथ-साथ एक खास रुचि थी, चित्रकला। वह अपनी कक्षा में अक्सर सुंदर चित्र बनाती और अपने चित्रों से सभी को आकर्षित करती। एक दिन स्कूल में एक चित्रकला प्रतियोगिता आयोजित की गई। राधा ने इस प्रतियोगिता में भाग लेने का निश्चय किया और दिन रात मेहनत करने लगी। उसने एक बहुत ही सुंदर चित्र बनाया, जिसमें एक हरा भरा बाग और वहाँ खेलते बच्चे थे। प्रतियोगिता के दिन राधा का चित्र देखकर सभी ने उसकी तारीफ की। अंततः राधा को पहले स्थान का पुरस्कार मिला। उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उसने सोचा कि मेहनत और लगन से सभी सपने सच हो सकते हैं। राधा की सफलता ने न केवल उसे, बल्कि उसके पूरे परिवार को भी गर्वित कर दिया। उसने अपने दोस्तों और शिक्षकों के साथ अपनी खुशी बांटी और अपनी पढ़ाई और चित्रकला में और अधिक मेहनत करने का संकल्प लिया। यह कहानी एक प्रेरणादायक संदेश देती है कि मेहनत और लगन से किसी भी सपने को पूरा किया जा सकता है।